क्योंकि भक्त के अंदर ही वो बल होता है भगवान को भगवान बनाने का। नहीं तो कृष्ण जिसके साथ एक समकालीन राजा बनकर जीना था, वो राजा बनकर जिए। जिसने मित्र माना, उसके साथ मित्र बनकर जिए। युधिष्ठिर ने बहुत आदर सत्कार किया हमेशा भगवान का, कभी उनके विरुद्ध कोई आवाज नहीं उठाई, परंतु जब अज्ञातवास में थे तो भगवान ने कहा था युद्ध कर लो, अभी छोड़ो ये अज्ञातवास। और उन्होंने कहा कि नहीं, युधिष्ठिर ने कहा नहीं भगवान, हे मधुसूदन, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैंने अपने सत्य का वचन दिया हुआ है। जबकि अर्जुन और भीम दोनों ने कहा आपने कहा सोचने की जरूरत नहीं, चलो अभी चलते हैं। पर युधिष्ठिर ने कहा नहीं जाने देंगे, ना ही हम जाएंगे, ये हमें, मुझे धर्म संगत प्रतीत नहीं होता। तो भगवान किसी के भी आगे भगवान नहीं बने सिवाय अर्जुन के। और इस जो अध्याय है उसको मोक्ष संन्यास योग का नाम दिया गया है कि अगर मनुष्य एक सच्चा सन्यासी बनता है, जैसा कि भगवान ने कहा कि सन्यासी कौन है, तो वो निश्चित रूप से मोक्ष का अधिकारी हो जाता है। क्योंकि जब इस शरीर में है उसने अपने बंधनों को काट दिया, और यदि अपने विकारों से भी ऊपर उठ गया तो आगे चल के पुनर्जन्म नहीं है उसका, पुनरागमन नहीं है इस पृथ्वी पर, जिसको कि हमारे शास्त्रों में पूर्ण मोक्ष बताया गया है। ना केवल कि मनुष्य इसी जन्म में मुक्त हो, परंतु ऐसा मुक्त हो कि कभी वापस ही ना उसको आना पड़े। क्योंकि कुछ ये जो जीवन है, चाहे कितने ही इसमें हास्य के पल हों, कितना ही सुंदर क्यों ना हो, परंतु जो विद्वान हैं उन्होंने यही कहा है कि ले देकर ये दुखों का घर है। निरंतर मनुष्य को एक यत्न करना पड़ता है कि मैं दुखी ना हूं, एक सुखी रहने के लिए एक प्रयास करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, तो ही मन शांत रहता है, तो ही मन सुखी रहता है, तो ही मन संतुष्ट रहता है। नहीं तो मन हमेशा दुख की ओर भागता है। मन हमेशा ये देखता है कि मेरे पास क्या नहीं है। और भगवान ने कहा कि प्रत्येक मनुष्य जो होता है उसकी एक अपनी वृत्ति होती है।
कर्मों के अनुसार उसका स्वभाव बनता चला जाता है और उसके स्वभाव के अनुसार उसके कर्म बनते चले जाते हैं। एक को बदलो, दूसरा अपने आप बदलना शुरू हो जाता है। स्वभाव को बदलो तो कर्म बदलते हैं, कर्म को बदलो तो स्वभाव बदलता है, सोच को बदलो तो दोनों बदलते हैं। तो भगवान ने कहा कि यदि वास्तव में उस पथ पर चलना है और मनुष्य को उस ब्रह्म बुहाय कल्पते जो भगवान ने कहा है, उस ब्रह्म की प्राप्ति करनी है, तो उसके लिए उसको अपने स्वभाव के अनुरूप ही कर्म करना पड़ेगा। इनायत खान एक बहुत अच्छे विचारक हुए, उनको हजरत इनायत खान भी कहा जाता था। एक बार वो नेपाल गए। नेपाल में जिस जगह पर थे, उन्होंने चाहा कि कोई उनकी सहायता कर दे, घर पे आके कोई काम कर दे, बर्तन इत्यादि साफ कर दे। तो एक लड़का आ गया। अब लड़का क्षत्रिय वंश से था, तो उसका स्वभाव नहीं था ऐसे सेवा में रहना। तो इनायत खान ने उनसे पूछा, उस लड़के से, कि तुम कितने बजे से कितने बजे काम करोगे? उसने कहा, मैं सारा दिन काम कर सकता हूं, जब बुलाओगे चलाऊंगा। और कितने पैसों में काम करोगे? उसने बोला, जो देंगे उसमें काम कर दूंगा। सत्य घटना है, जो आप देंगे उतने में मैं काम कर दूंगा। क्या क्या काम कर सकते हो? इनायत खान ने पूछा। उस लड़के ने कहा, जो जो काम आप बोलेंगे सब कर दूंगा। तो हजरत इनायत खान ने कहा, बड़ी विचित्र बात है, तुम सब कुछ करने को तैयार हो, जब मैं बुलाऊंगा तब आने को तैयार हो, जितने पैसे मैं तुम्हें दे रहा हूं उतने तुम्हें स्वीकारे हैं, कुछ तो तुम्हारी शर्त होगी, कोई तो कंडीशन होगी कि तुम तो सब कुछ करने को ही तैयार हो। उसने कहा, एक शर्त है, यदि मेरे साथ कभी भी बदतमीजी से बात की तो मैं उसी समय अपना गुस्सा दिखा के आपको काम छोड़ के चला जाऊंगा। उस समय यदि मुझे गुस्सा आएगा तो मैं कुछ नहीं कह सकता, मैं क्या करने वाला हूं, क्योंकि उसकी वो क्षत्रिय धर्म की प्रवृत्ति थी एक। और यही भगवान ने बोला है कि अपनी वृत्ति के अनुरूप कर्म करने से मनुष्य तीव्रता से उस पथ पर आगे बढ़ता है, बजाय कि अपने साथ ही निरंतर संघर्ष करता रहे एक व्यक्ति। यही कर्ण का हुआ था परशुराम के साथ। उन्होंने सारी विद्या दे दी सोचकर कि वो ब्राह्मण है। वो क्षत्रियों को इसलिए नहीं देना चाहते थे क्योंकि उन्होंने कसम खाई हुई थी, शपथ ली हुई थी। उनके घर में प्रहार हुआ था क्षत्रियों का, तो उन्होंने सोचा हुआ था कि मैं क्षत्रियों को विद्या विद्या नहीं दूंगा।
कर्ण ने बोल दिया कि मैं तो क्षत्रिय नहीं हूँ। तो एक समय वो विश्राम कर रहे थे, वो सुप्रसिद्ध कथा है, आपने सुनी होगी। और कर्ण के जांग के ऊपर बैठकर उन्होंने विश्राम किया। और इतने में एक कीड़ा आ जाता है, एक ऐसा कीड़ा जो उसकी जांघ पर चढ़ जाता है। अब कर्ण सोच रहा है, मैं हिलूँगा नहीं, क्योंकि यदि मैं हिला तो मेरे गुरु जो हैं इनका विश्राम भंग होगा, कि मैं हिलूँगा नहीं चाहे कुछ हो जाए। और वो जो था कीड़ा, वो धीरे धीरे कुरेदना शुरू कर देता है उसकी जांघ को और भीतर जाना शुरू कर देता है, और वहाँ कर्ण जो है लहू लुहान हो जाता है, परंतु मुख से आह नहीं निकालता और इतना सा भी हिलता नहीं। बस जैसे ही परशुराम जो है उठते हैं, क्या देखते हैं कि उसकी जो जांघ है लहू से भरी हुई है, रक्त से सनी हुई है। और पहला उनके मन में भाव आता है कि मेरा शिष्य इतना श्रेष्ठ, जान देना आसान होता है, जान को कष्ट देना कहीं मुश्किल होता है। मैं आपके लिए जान दे सकता हूँ, कोई बोले, देनी तो है नहीं, बोलना तो आसान है, बोल दिया क्या जाता है। आप कहेंगे पहाड़ से छलांग लगा दूँगा, कहेंगे तो पूछेंगे गुरुजी ठीक कह रहे हो, लगाएँगे देख लो कुछ और हिला निकाल लेते हैं इसका। परंतु जान को जब कष्ट होता है, जब शरीर को कष्ट होता है, तब वास्तविकता का पता चलता है। तो कर्ण ने कुछ मुँह से आह तक नहीं निकाली। और जब परशुराम उठते हैं, वो देखते हैं कि रक्त से सना हुआ है, मेरा शिष्य इतने कष्ट में है, तुरंत दूसरा भाव मन में आता है, ये ब्राह्मण नहीं हो सकता, इतनी सहन शक्ति इसमें हो जाए मतलब ही नहीं। ये शूर वीरता जो है, इतनी परम सहन शक्ति के शरीर पर चोट लग गई है, रक्त बह रहा है और ये एकदम मूर्त की भांति स्थित बैठा है, स्थिर बैठा है, ये ब्राह्मण नहीं हो सकता। तो कहा सच सच बताओ कौन हो? और उसको कर्ण को श्राप दे दिया कि जब सबसे अधिक आवश्यकता होगी तब ये विद्या तुम्हारे काम ही नहीं आएगी। परंतु आप गौर कीजिए एक बात पर, अब Mahabharata में जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था, सबसे पहले दुर्योधन ने जो एक ऐसे शब्द कहे वो था, इसको मेरी जांघ पर बिठा दो।
वही एक वृत्ति जो है चली आ रही है, गुरु के समक्ष बैठकर एक कर्म हुआ, एक सिद्ध मुनि के सामने बैठकर, सानिध्य में बैठकर, उस कर्म ने पीछा नहीं छोड़ा, उन शब्दों ने पीछा नहीं छोड़ा। उसके बाद जब दुर्योधन का वध हुआ, जो गांधारी थी उसने दुर्योधन को बचाने की कोशिश की, अपने सारे तप की शक्ति लगा दी, परंतु जांग उसकी फिर भी रह गई वज्र होने से। और उसके बाद जब वध हुआ तो भगवान ने कहा इसकी जांग पर प्रहार करो। तो भगवान ने कहा वृत्ति जो होती है वो बहुत बलवान होती है। हम कोई किसी से हम जब प्रसन्न नहीं होते, हम यही सोचते रहते हैं ये अपने आप को बदल क्यों नहीं लेता व्यक्ति, कितनी मुश्किल बात बोल रहा हूं, इतना ही से तो बोल रहा हूं, कर क्यों नहीं लेता, पर उसकी वृत्ति है, बहुत समय लगेगा। तो भगवान ने अर्जुन को कहा मैंने तुम्हें रहस्यमयी से रहस्यमयी ज्ञान जो है दे दिया है, अब जैसी तुम्हारी इच्छा तुम वैसा करो। परंतु फिर भी भगवान ने कहा सर्वगुह्यतमं भूय शृणु मे परमं वचः इष्टोऽसि मे दृढ़मति ततो वक्ष्यामि ते हितम। फिर भी अर्जुन कोई बात नहीं, क्योंकि तू मेरा बहुत प्रिय है, इष्टोऽसि मे दृढ़मति ततो वक्ष्यामि ते हितम, इसलिए तुम्हारे हित में अब ध्यान से मेरे ये वचन सुनना जो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं। अब एक भक्ति के दृष्टिकोण से या एक भगवान होकर जो एक विभूति अपने मुखारविंद से वचन निकालती है, अब श्री कृष्ण अपने मुख से ऐसे वचन निकालने वाले हैं। मनमना भव मद्भक्तो मद्याजी मां नमस्कुरु मामे वैश्य सत्यम ते प्रतिजानी प्रियोसी में। तुझे अपना बहुत प्रिय जानकर ऐसी बात कह रहा हूं अर्जुन। सबको कृष्ण ऐसी बात नहीं बोलते, परंतु क्योंकि तो मेरा प्रिय है इसीलिए ऐसी बात बोल रहा हूं कि तू एक काम कर, तू सिर्फ मेरा भक्त हो, सिर्फ मुझे ही पूज, मेरी ही अर्चना कर, मुझे ही नमस्कार कर, सब कुछ मुझे ही समर्पित कर। अब तक भगवान ने दिखाया अर्जुन को, बताया। अन्यत्र भी भगवान ने पहले भी ऐसा बोला था कि मुझी को नमस्कार कर, फिर तू मुझी में प्रविष्ट हो जाएगा, परंतु अब भगवान ने उद्घोषणा कर दी है और अर्जुन को यह बताया मैं क्यों तुम्हें यह रहस्य खोल के बता रहा हूं कौनता है, क्योंकि भक्त के अंदर ही वो बल होता है भगवान को भगवान बनाने का। नहीं तो कृष्ण जिसके साथ एक समकालीन राजा बनकर जीना था वो राजा बनकर जिए, जिसने मित्र माना उसके साथ मित्र बनकर जिए। युधिष्ठिर ने बहुत आदर सत्कार किया हमेशा भगवान का, कभी उनके विरुद्ध कोई आवाज नहीं उठाई, परंतु जब अज्ञातवास में थे तो भगवान ने कहा था युद्ध कर लो, अभी छोड़ो ये अज्ञातवास।
और उन्होंने कहा कि नहीं, युधिष्ठिर ने कहा, नहीं भगवान, हे मधुसूदन, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैंने अपने सत्य का वचन दिया हुआ है। जबकि अर्जुन और भीम दोनों ने कहा, आपने कहा सोचने की ज़रूरत नहीं, चलो अभी चलते हैं। पर युधिष्ठिर ने कहा, नहीं जाने देंगे, ना ही हम जाएँगे, ये हमें, मुझे धर्म संगत प्रतीत नहीं होता। तो भगवान किसी के भी आगे भगवान नहीं बने सिवाय अर्जुन के। जब शांति दूत बनकर भी गए, तब भी भगवान एक दूत बनकर गए थे मात्र। अगर वहाँ पर कुछ करिश्मा दिखाया भी भगवान ने तो सबने यही सोचा कि इसके पास सिद्धियाँ हैं, ये मायावी है दुर्योधन का कहना था, कि ये छलिया है शकुनी का कहना था। ये उन लोगों के शब्द थे जो Mahabharata में लिखे हुए हैं कि इनके नहीं, संस्कृत में इसके इसके पास सिद्धि है, ये छलिया है, ये तो ग्वाला है, ये तो राजा बनने के लायक नहीं है। हमें तो पता ही नहीं कौन कहाँ से पैदा हुआ, कहाँ से आया। इस बात को लेकर दुर्योधन जो है बार बार प्रहार करता था पांडवों पर। वो कहता था, तुम लोग कहाँ से देवपुत्र हो गए? तुम्हारा तो पिता कौन है पता नहीं। Mahabharata में ऐसा ही लिखा हुआ है। तो भगवान ने कहा, देख कौन अब मेरी बात श्रेणु में परमम वचन, सब कुछ भूल जा, परम वचन बताने जा रहा हूँ। मेरा ही भक्त हो, मुझे ही नमस्कार कर, और तू मेरा बहुत प्रिय है इसलिए बता रहा हूँ, फिर तू मुझी में समा जाएगा। सर्वधर्मान परित्यज मामेकं शरणं व्रज, अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। तू शोक मत कर किसी प्रकार से, सब धर्मों का, सब दुविधाओं का, सब व्यवस्था का त्याग करके अपने आप को पूर्णतः मुझे समर्पित हो जा। वही कर जो मैं कह रहा हूँ, वही कर जो मैं तुझसे करवाना चाह रहा हूँ। इससे मैं तुझे वचन देता हूँ कि तुझे तुम्हारे समस्त पापों से मुक्त कर दूँगा सदा सदा के लिए। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो, जो जो भी तुझसे गलतियाँ हुई हैं, जो जो भी तुझसे पाप हुए हैं, आज कृष्ण तुझे वचन दे रहे हैं कि तुझे एक ही क्षण में मुक्त कर दूँगा, तू बस मेरा हो जा। और किसी भी चीज की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी और मत सोच, बस मैं ही तेरा अंतिम सत्य हूँ। फिर भगवान ने कहा, इदम तेना तपस्काय न भक्ताय कदाचन नाचा आशु शुष्व वाच्यम नाचा मा यो अभ्यसूयति। पर इतना गौर रहे अर्जुन, ये बातें सबके लिए नहीं है। इदम ते ना तपस्काय, जिसने तप से अपने आप को साधा नहीं है, उसको मत जाके ये ज्ञान देना शुरू कर देना कि भगवान ने बोला वो भगवान है, चलो उनको नमस्कार करते हैं, उनको समर्पित करते हैं अपने आप को, वो हमारे सारे कष्ट दूर कर देंगे, समस्त पापों से हमें मुक्त कर देंगे। ये मैंने सबके लिए नहीं बोला है। ना भक्ता है कदाचन, जिसके हृदय में भक्ति नहीं है उसको तो बताना ही मत। जो नाचा आशु श्रुष्वे वाच्यम, जो मेरी, मेरे प्रसंग, मेरी लीला को भक्ति से नहीं सुन सकता, अश्रुपूर्ण नेत्रों से नहीं सुन सकता, शुद्ध हृदय से नहीं सुन सकता, उसको मत देना ये ज्ञान। ऐसे व्यक्ति, ऐसा जो व्यक्ति है मेरी जीवन कथा को सुनने का अधिकारी नहीं है, वो लाभान्वित नहीं होगा, क्योंकि मेरे हृदय में उसके लिए कुछ वो जागृत नहीं कर पाया है। समोहम सर्वभूतेषु नामे द्वेषोस्ति न प्रिय, मैं सब में सम हूँ, मेरा कोई प्रिय नहीं और ना ही मेरा किसी से द्वेष है। ये भजंती तु मां भक्त्या मयि तेषु चाप्यहम, परंतु जो मुझे प्रीति से भजते हैं वो मेरे जैसे ही हो जाते हैं। इसलिए ये ज्ञान जो है, जो मैंने तुम्हें दिया है अर्जुन, और ये जो वचन है जो मैंने तुम्हें दिए हैं कि मुझे समर्पित हो जा और मैं सब कुछ देख लूँगा, ये मैंने सबके लिए नहीं कहे हैं, ये मैंने केवल तुम्हारे लिए कहे हैं। य इमं परमं गुह्यं मद्भक्तैष विवदास्यति भक्ति मयिं पराम कृत्वां मामे शशते संशय। हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ, जो मेरे जो इस भाव में जो ज्ञान का जो प्रवाह हुआ है, जो जो ये किसी दूसरे को सुनाएगा जो सुनना चाहता है, जो भक्ति से पूर्ण है, वो मुझे बहुत प्रिय है। भक्ति मयि परमाम वो पराम कृत्वा, वो मेरी भक्ति ही कर रहा है, जो Bhagavad Gita का पाठ कर रहा है, जो Bhagavad Gita के ज्ञान का प्रचार कर रहा है, जो Bhagavad Gita का ज्ञान जो है साझा कर रहा है, वो मेरी भक्ति ही कर रहा है। भक्ति मयि पराम कृत्वा कृत्वा मामे वैश्यस्यत संशय, और फिर वो मुझी में प्रविष्ट हो जाएगा, मेरा ही हो जाएगा, मुझी में समा जाएगा, इसमें कोई संशय मत रखना। क्योंकि भगवान के जितना ही दिव्य होता है भगवान का नाम, तभी तो हमारे समाज में हम एक आदर से नाम लेते हैं अपने गुरु का या अपने भगवान का।
क्योंकि यदि उसमें आदर नहीं झलकता तो भक्ति कभी फलित नहीं हो सकती, भक्ति कभी उभर ही नहीं सकती, फलित की तो बात छोड़ो। तो उसके चलते भगवान ने कहा कि जो ऐसा करता है वो मेरी ही भक्ति कर रहा है, परम पराभक्ति। पहले भगवान ने बोला था ना कि जो सब में मुझको देखता है, सब में सम रहता है, अपने द्वंद्वों से ऊपर उठ जाता है, वो तत्व से मुझे जान पाता है। जो तत्व से मुझे जान पाता है वो मेरी पराभक्ति की प्राप्ति करता है। जो पराभक्ति की प्राप्ति करता है वो मुझी में समा जाता है। अब भी श्री कृष्ण यही बोल रहे हैं, परंतु अब उन्होंने बहुत सरल कर दिया कि जो मुझे अपने हृदय में धारण करके अपने समस्त कर्मों को करता है, मेरा ही हो जाता है जो, वो मुझी में समा जाता है। परंतु भक्ति में अहंकार की कोई जगह नहीं होती। या तो भक्ति बैठ सकती है या अहंकार, दोनों नहीं बैठ सकते। ये वो म्यूजिकल चेयर है। जब तक मन का वो चल रहा है, वाद्य यंत्र भीतर से संगीत चल रहा है, तो वो दोनों भाग रहे हैं, एक ही बैठ सकता है। जैसे ही वो अंदर का म्यूजिक जो है बाजा बंद होगा, दोनों ही अपनी जगह लेना चाहेंगे, पर कुर्सी एक ही है। या भक्ति बैठ सकती है या अहंकार बैठ सकता है। और बहुत बार प्रश्न उठता है कि क्या वास्तव में ऐसा Bhagavad Gita में हुआ? क्या वास्तव में यही हुआ कि सेनाएँ जो हैं खड़ी हुई थी और बीच में भगवान इतने घंटे अर्जुन को बैठकर ज्ञान दे रहे थे? मुझसे पूछा जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। काबा जो है मक्का में, काबे से लगभग 20 मीटर दूर एक कुआँ है, उसको बोलते हैं जमजम का कुआँ। और जो इब्राहिम हुए, एक बार उनको ईश्वर की एक आवाज आई कि अपनी पत्नी और नवजात शिशु को छोड़ के अभी तुम चले जाओ। तो वो रेगिस्तान में जा रहे थे उस समय तीनों। जैसे ही उनको लगा ऐसी आकाशवाणी, वो भी एक पैगंबर हुए, तो वो छोड़कर चल दिए दोनों को। हजर उनकी पत्नी का नाम था और इस्माइल उनके बेटे का नाम था, शिशु। अब रेत चारों ओर, भयंकर गर्मी, और जो मां है उसको बहुत प्यास लग रही है।
और वो रोना शुरू कर देती है। दोनों जो बच्चा और माँ है, दोनों प्यास से तड़प रहे हैं। इतने में जो इस्माइल, जो नवजात शिशु हैं अभी, वो जैसे ही थोड़ा गोदी से नीचे उतरते हैं, अपने पाँव के अंगूठे से हल्की सी रेत उठाती हैं तो वहाँ से जलधारा निकल आती है, पानी निकल आता है। तो ये जो कुआँ है, कहा जाता है इसमें जितने भी अरब में पीर पैगंबर हुए, सबने इस कुएँ के पानी को लिया। जमजम का नाम है, उसी से जाम शब्द बना मुझे लगता है कि वो भी, क्योंकि इस्लाम में क्या है कि हर चीज एक खुदा के इबादत के साथ जोड़ दी जाती है। हर सुख, हर दुख, हर भाव, हर होने वाली चीज, हर संकल्प, अगर ईश्वर ने चाहा इंशाअल्लाह तो ऐसा हो जाएगा। तो हर चीज उसके साथ जोड़ दी गई। अगर वो बैठकर एक सुख ले रहे हैं जिससे मनुष्य नशे में आता है, उसको भी उन्होंने जाम का एक जो है शब्द दे दिया। एक बच्चे ने इस कहानी को सुना। आज भी जो हज पे जाते हैं वो वहाँ से पानी ज़रूर लेते हैं कि ये एक बहुत बड़ी, एक बहुत बड़ा आशीर्वाद है, एक बख्शिश है कहा जाए तो। तो एक बच्चे ने अपने दादा से पूछा कि क्या ये कहानी सच्ची है? तो उस दादा ने कहा, बेटा कहानी के तौर पर तो बिल्कुल सच्ची है, और यही हमारा कहीं ना कहीं मत होना चाहिए शास्त्र को लेकर। या तो हम इस उधेड़बुन में पड़े, पड़े रहें कि सच है या झूठ, या हम उसको स्वीकार करके एक बार उस पथ पर चल के देख लें, फिर खुद ही एक ऐसे पड़ाव पर पहुँच जाएँगे जहाँ हमें पता रहेगा कि मुझे ये अच्छा लग रहा है या नहीं। न च तस्मान् मनुष्येषु कश्चिन् मे प्रियकृतम भविता न च मे तस्मादन्य प्रियतरो भुवि। न भूतो न भविष्यति कौन्तेय, न आज से पहले न आज के बाद मुझे इससे बढ़कर कोई दूसरा कार्य प्रिय नहीं है। भगवान कहते कि जो मेरा गुणगान करे, जो मैंने ये आज Bhagavad Gita दी है, भगवान ने कहा है, जो इसका चिंतन कर सके और उन मनुष्यों के साथ साझा कर सके जो भक्त हैं, जो हृदय में भक्ति रखते हैं, तो इससे बढ़कर मुझे कुछ और प्रिय नहीं है। और छोड़ो, भगवान ने कहा अध्यक्षते च इमं इमं धर्मम संवादम अव्ययो ज्ञान यज्ञेन तनहम इष्ट स्यामिति में मति।
भगवान कहते जो ये संवाद जो मेरा और तुम्हारा हुआ है अर्जुन, जो इस संवाद का अध्ययन करेगा, वो ज्ञान यज्ञ कर रहा है मेरे मत से। एक हम यज्ञ करना होता है, उसके पीछे कितना बड़ा विधि विधान होता है, अगर उसको कायदे से करना है। भगवान ने कहा, सिर्फ़ इसका अध्ययन कर लो, वो भी मेरा ज्ञान यज्ञ होगा। इतना मैं निश्चित रूप से कहता हूँ। श्रद्धावान सूयश्च शृणुयादपि यो नर, जो श्रद्धावान होकर सुनता है इस Bhagavad Gita को, सोपी मुक्त, वो भी मुक्त है। शुभान लोकान प्राप्यन प्राप्य पुण्यात पुण्य कर्मणाम, कि वो फिर शुभ लोगों को प्राप्त होगा और उसको पुण्य कर्म का फल मिलेगा। और ऐसा नहीं कि भगवान वचन दे रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो कह रहे हैं कि एक सत्कर्म छोड़कर सिर्फ़ यही करते रहो। एक बच्चा था छोटा, उसका पेपर खत्म हुआ, रिज़ल्ट आया, घर चला गया। बाप ने पूछा, रिपोर्ट दिखाओ, क्या आया है? उसने कहा पापा अस्सी परसेंट मेरे मार्क्स आए हैं, अस्सी प्रतिशत मेरे जो है नंबर आए हैं। पिता ने कहा, लाओ रिपोर्ट दिखाओ। रिपोर्ट में होते हैं चालीस परसेंट। पिता ने कहा, ये झूठ बोले जा रहा है, सिर्फ़ चालीस परसेंट आए हैं, तुम बोल रहे थे अस्सी परसेंट आए हैं। उसने कहा, बाकी आधार कार्ड लिंक होने पर चालीस परसेंट आधी सब्सिडी में आएँगे। अभी रिपोर्ट कार्ड लिंक नहीं हुआ मेरे आधार कार्ड से। जो कर्मों हैं उसकी सब्सिडी नहीं है भक्ति। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ़ आधी भक्ति कर लेंगे और आधे कर्म अपने आप हो जाएँगे। पर इतना ज़रूर है, जो कर्म करते हैं भक्ति से वो और श्रेष्ठ हो जाते हैं। शनैः शनैः पर मेद बुद्धि धृत गृह्यता। धीरे धीरे बुद्धि और धृति जो है साधक के अंतर्गत आनी शुरू हो जाती है, उसके अनुसार चलनी शुरू हो जाती है और उसको करना ऐसा चाहिए, भगवान ने कहा है, धीरे धीरे शनैः शनैः पर मेद, एकदम से कुछ नहीं हो सकता। तो भगवान ने इतना बड़ा जो है आ, बताया अर्जुन को कि मैं ही सब कुछ हूँ, मेरे ही हो जा, मुझे ही नमस्कार कर और केवल मुझे पूर्ण रूप से समर्पित हो जा।
मैं अपने आप देख लूंगा क्या करना है। जब आपको ऐसा कोई मिल जाए जो बोले तुम्हें तुम्हारे लक्ष्य तक मैं ले जाऊंगा, चिंता मत करो, बस ये कर लो, फिर उसमें सोचने की क्या आवश्यकता है। रामकृष्ण परमहंस कहते थे कि गाड़ी में यदि चढ़ गए फिर अपना बोझा लेकर क्यों चलना चाहते हो, फिर तो नीचे रख सकते हो ना। अब तो गाड़ी में चढ़ गए हो, अब कंधे पर इतना भारी जो है बोझा लेकर क्यों जाना चाहते हो, गाड़ी के फर्श पर भी रख सकते हो, वो साथ ही जाएगा। अब बोझा तुम्हें लेके जाने की आवश्यकता नहीं है। तो यही भगवान ने अर्जुन को कहा कि ये जो बोझ है, ठीक क्या है, गलत क्या है, उचित क्या है, अनुचित क्या है, नैतिक क्या है, अनैतिक क्या है, ये जितना भी बोझ लेकर चल रहे हो ये सारा भूल जाओ। बस अब मैं जो कह रहा हूं वो करो। ये ज्ञान देकर भगवान ने अर्जुन से पूछा, पूछा कच्चिदर्शतम पार्थ त्वैकाग्रेण चेतसा कच्चिद ज्ञान समोह प्रणष्टस्थे धनंजय। क्या तुमने एकाग्रता से मेरी बात सुनी कौंतेय? यदि सुनी होगी तो तुम्हारा मोह और अज्ञानता निश्चित रूप से नष्ट हो चुका होगा अब तक तो।